दिवास जिले के खाते गाउं विधानसबा शेत्र की आदिवासी बहुले ग्राम पंचाय उंकारा का जूना टांडा इतना भारी बारिश के बाद भी जल संकर से जूज रहा है जीहां जहां बारिश के दिनों में भी ग्रामीनों को पीने के पानी के लिए भटकना पड़ रहा है ग्रामीन शोभाराम बरेला ने बताये कि जूना टांडा दिवासी बहुले मज रहा है यहां पर चार हैंड पंप लगे हुए हैं इन हैंड पंपों में पानी तो प्रयाप्थ है लेकिन प्रात्मिक स्कूल सातल और एवं हनुमान मंदिर के पास दो हैंड पंप में पाइप नहीं होने से बंद पड़े हुए हैं जिसके चलते हैं यहां के बाशिंदों को पानी पीने के पानी के लिए कभी किसानों के खेतों में तो कभी इदर उदर भटकना पड़ रहा है बारिश के दिनों में कीचर से होकर खेत में पहुँचना मजबूरी हो गई हैंड पंप खराब होने की सूचना भी 15 दिन पहले पी इस ही नहीं आए अब हमें पीने के पानी के लिए कीचर से होकर खेतों से लाना पड़ रहा है वहीं संबन में पीची विभाग के एजडी ओ आर एके सोनी से बात की तो उसने बताए कि स्कूल के पास के हैंड पं में पाइप खराब हुए हैं जिने पाइप डलवा कर अंदर का पाइप फट गया है उसमें से अब हैट पं चलाते हैं तो उसमें पानी नहीं निकलता है और जब हमने सुचना दी तो बोले वे आये 15-20 दिन पहले आये थे उन्होंने ये पाइप निकालकर पटक कर चले गए ताभी तक वापस दर्सन नहीं किया हमें पानी की ब ये आप तो पानी 12 महींने रहता है लेकिन ये हैट पं का पानी वेसे हमें बहुत समझे आ रही है बच्चे भी और हम भी सब परेशान हो रहे हैं वो पाइप फटने से पानी ऊपर नहीं आता अभी जो से खोल दिया तो ये पाइप खोल के चले गए बहुत लापरवाई द दिन वापस सुदार नहीं रहे स्क्राइक करें धन्यवाद